यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है, 45 दिन, दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न लंदन विश्वध्याले में दर्शन शास्तर के बुधिमान प्राध्यापक C.E.M. जोड एक मसीही नहीं थे एक रेडियो कारिक्रम में उनसे पूछा गया कि यदि आप अतीत में से किसी व्यक्ति से मिलें और उनसे सिर्फ एक ही प्रश्न पूछें तो आप किस से मिलना चाहेंगे और क्या पूछना चाहेंगे प्राध्यापक C.E.M. जोड ने बिना संकोच किये उत्तर दिया मैं इशू से मिलकर दुनिया का सबसे महतपूर्ण प्रश्न पूछना चाहूंगा कि क्या आप मरने के बाद फिर से जीवित हुए थे या नहीं हुए थे फिर प्राध्यापक C.E.M. जोड के जीवन में ऐसा दिन आया जब वे सुबूतों का आकलन कर रहे थे तो उनकी मुलाकात स्वयम इशू से हुई और उन्होंने रिकवरी आफ बिलीफ नामक एक किताब लिखी यदि इशू मसी मरने के बाद फिर से जी उठे हैं तो यह सब कुछ बदल देता है जब नए नियम के लिखक परमेश्वर के प्रेम के बारे में लिखते हैं तो वे क्रूस की और संकेत करते हैं जब वे परमेश्वर की सामर्थ के बारे में लिखते हैं तो वे पुनुरुथान की और संकेत करते हैं परमेश्वर की अतुलनीय महान सामर्थ मसी में डाल दी गई थी जब उन्होंने इश्व को मरे हुँ में से जीवित किया था इफिसियों एक का उननीस और बीस जी उठे मसी अपने शिश्यों से कहते हैं स्वर्ग और प्रत्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है पनुरुठान का अर्थ है इश्व हमारे साथ अब भी मौजूद है इश्व आगे कहते हैं मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे संग हूँ उनके पनुरुठान का परिणाम केवल उनकी सामर्थ और उनकी उपस्तिती ही नहीं है बलकि उनकी व्यवस्ता भी है बजन सहीता 21 का 8 से 13 तक उनकी सामर्थ नई नियम के अनुसार इशू ही है जो परमेश्वर की सामर्थ है पहला कुरंथियों 1 का 24 दाउद तेरी सामर्थ और तेरी शक्ति यानि परमेश्वर की स्तुधी करता है बजन सहीता 21 का 13 वह परमेश्वर के हाथ में अपने विश्वास के बारे में कहता है और वह भी खासकर के दाहिने हाथ के बारे में बाइबल में हाथ खासकर दाहिने हाथ का उपियोग सामर्त और अधिकार के प्रतीक के रूप में किया गया है उधारन के लिए हमारे आज के पुराने नियम के पठन निर्गमन 15 के 16 और 12 को देखें दाउद नियाय के विशय में परमेशुर के शक्तिशाली हाथ के बारे में कहता है नए नियम में पुनुरोथित इशु का बार बार उलेख परमेश्वर के दाहिने हाथ पर किया गया है। उदाहरण के लिए प्रेरितों के कारिय दो तैंतिस। जब हम हानी और बुरी युक्तियों को पूरा होता हुआ देखते हैं तो हमें यह याद रखना चाहिए कि उनकी ताकत अस्थाई है क्योंकि इशु संपूर्ण अधिकार और सामर्थ के साथ परमेश्वर के दाहिने हाथ पर बैटे हैं। ऐसा समय आएगा जब परमेश्वर हस्तक शेप करेंगे। इशु जी उठे हैं और जीवित और मरे हुओं का नियाई करने के लिए फिर से आने वा मती 28 का 1 से 20 तक उनकी उपस्थिती। मैंने पाया है कि पुनरोथित इशु की उपस्थिती को महसूस करने से बढ़कर जीवन में और कुछ नहीं है। जी उठने वाले इशु अपने अनुयाईयों को आग्या देते हैं। तुम जाकर सब जातियों के लोगों को छेला बना चर्च को फिर से मजबूती देना और समाच को बदलना इसे इशु की इन आग्याउं से लिया गया है। आग्या के साथ एक वाचा भी आती है। मैं जगत के अंत तक सदैव तुमारे संग रहूंगा। पुनुरुथान सिर्फ एतिहासिक सच या धार्मिक विचार नहीं है यह जीवन को बदल देने वाली सच्चाई है। परमेश्वर वायदा करते हैं जब आप उनकी आग्याउं को पूरा करने के लिए बाहर जाएंगे तो पुनुरुथित इशु की उपस्तिती आपके साथ जाएगी। जब स्त्रिया कबर को खाली देखती हैं तो स्वर्गद उससे कहते हैं वह यहा नहीं है परन्तु अपने वचन के अनुसार जी उठा है तुम उसका दर्शन पाओगे। वे आनन से भर गई और शिश्यों को बताने के लिए दौड पड़ी। जब उन्होंने ऐसा किया तो इशु उन्हें मिला। उन्होंने जी उठे इशु की बहुत जल्दी शुरू हो गया और सभी सभूतों के बावजूत किसी ने भी विश्वास नहीं किया। यह बताया गया कि रात को जब हम सो रहे थे तो उसके चेले आकर उसे चुरा ले गए। कुछ लोग अब भी इस सपष्टी करण को निर्विवाद मान रहे हैं लेकिन यह सबूत के साथ सही नहीं बैठता। तक उनसे बातें की प्रिरितों के काम एक का तीन पहला कुरंथियों पंदरा का छे। नमबर पांच यदि शिशियों ने उनकी देह चुराई होती तो उनका पूरा जीवन जूट पर आधारित होता। मरना और गाडे जाना अंत नहीं हैं मसी में आप भी मृतकों में से जी उठेंगे। पहली बार एक स्त्री को यह संदेश देने का काम सौंपा गया था। खासकर यह ध्यान देने योगी है कि उस समय न्यायले में महिलाओं को एक गवा के रूप में नहीं माना जाता था। बाइबल में महिलाओं दुआरा अगवाई करने के अनेक उधारण हैं। हमारे आज के पुराने नियम के पध्यांश में मिरियम एक उधारण है। मत्ती के सुसमाचार का आरंब यह कहकर हुआ है कि इशु पर मेश्वर हमारे साथ हैं। इस सुसमाचार के आकरी वचन में इशु इस बात की पुष्टी करते हैं कि उनके शिश्यों के साथ उनकी उपस्तिती सदा तक बनी रहेगी, जो इशु पर विश्वास करते हैं और जो उनकी आग्याओं को मानते हैं उनके लिए वह वायदा करते हैं. देखो मैं जगत के अं पस्तिती मेरे साथ बनी रहेगी. पुरानानियम निर्गमन 15 का 1 से 16 के 36 तक उनका प्रावधान. क्या आप अपने भविश्य, अपने स्वास्ते, अपनी नौकरी, अपने परिवार या अपने धन को लेकर चिन्तित हैं? आज ही निर्णे लें कि आप चिन्ता नहीं करेंगे जॉइस मेर लिखती हैं, जब हम भविश्य के शिन्ता करते हैं, तो हम आज का दिन बरबाद कर देते हैं. परमेश्वर पर भरोसा कीजिए और एक बार में एक दिन ही जीना सीखिए. इस पध्यांच में हम देखते हैं कि परमेश्वर देने का वायदा करते हैं, लेकिन एक बार में केवल एक हे दिन के लिए. इश्व ने हमें प्रार्थना करने के लिए सिखाया है कि हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दें, मती छे का ग्यारा. परमेश्वर पर भरोसा कीजिए कि आपको जब भी जुरूरत होगी, वह आपके लिए उपलब्द कराएंगे. अध् पंदरा का एक से पांच तक. फिर वे परमेश्वर की स्तुति करते हैं जो उन्होंने पिछले दिनों में किया था. उद्धार, छुटकारा और प्रावधान. और अंत में वे उनकी स्तुति करते हैं उसके लिए जो वह भविश्व में करने वाले हैं. मार्ग दर्शन, उद की सारी जरूरतों को रोज की रूटी के रूप में पूरा करते हैं. लेकिन उसने कहा था कि उन्हें कल के लिए कुछ भी बचा कर नहीं रखना है. कोई इसमें से कुछ भी बिहान तक न रख छोड़े. यह ऐसा है जिसे हमने चर्च समुदाय के रूप में बरसों तक अनु करते हैं कि वह हमें महीने दर महीने और साल दर साल आप पूर्ती देते रहेंगे. यह हमेशा इच्छा बनी रहती है कि हम भविश्य के लिए कुछ ना कुछ बचा कर रखें. बजाए इसके कि हम परमेश्वर पर भरोसा रखें कि जब भी हमें जरूरत होगी वह हमें अवि प्रावधानों को कितनी जल्दी भूल जाते हैं और वर्तमान में अपनी परिशानियों को लेकर कुड़कुडाने लगते हैं. अकसर हम ऐसा ही करते हैं. परमेश्वर की आशिशों को भूलाकर कुड़कुडाते रहते हैं. यह पध्यांच हमें अच्छे समय में और बुरे समय में परमेश्वर पर भरोसा करने की याद दिलाता है. इशु खुद हम से कहते हैं कि वह परमेश्वर का संपूर्ण प्रावधान है. वह कहते हैं जीवन की रोटी मैं हूँ. तुम्हारे बाप दादाओं ने जंगल में मनना खाया और मर गए. यह वह रोटी है जो स्व जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उतरती है मैं हूँ. यदि कोई इस रोटी में से खाय तो सरवधा जीवित रहेगा और जो रोटी मैं जगत के जीवन के लिए दूँगा वह मेरा मान्स है. यह इशु का पुनुरुथान ही है जो इस व्यवस्थापन को अनंत उत्तमता प् है कि आप अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसी इशु में है हमारी हर एक घटी को पूरा करेंगे. जब मैं धनिवाद सहित पीछे देखता हूं तब मैं आशा के साथ भविश्य में देखता हूं और यह भरोसा करता हूं कि आप अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित ईशु में है मेरी जुरूरतों को पूरा करते रहेंगे मरती 28 एक से आठ उस संस्कृती में जहास्त्री को दूसरे दर्जे का नागरिक माना जाता था ईशु ने सबसे पहले दो स्त्रीयों को दर्शन दिया उनने दो साधारन स्त्रियों को चुना और इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण समाचार सौपा आज का वचन क्योंकि मैं तुमारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ निर्गमन पंद्रा का चब्विस